दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों हर कोई चाहता है कि उसकी समस्याओं का समाधान हो जाए लेकिन हर किसी के बसकी नहीं हो पाता या फिर कहें कि हर किसी के नसीब में नहीं होता कि जो वे चाहे उसको उस चीज की प्राप्ति हो जाए तो आज मैं आपको एक और वशी करन का ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे आप किसी को भी अपने वश्च में कर सकते हैं अपनी मन चाही चीजों की प्राप्ति कर सकते हैं या फिर कहें आपको कुछ नहीं करना है लेकिन आप सोच रहे होंगे कि बहुत अजीब सा उपाय है आखिका नाभी पर उंगली रखकर कौन करता है किसी का वश्यकरन तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप नाभी पर उंगली रखकर किसी का भी वश्यकरन कर सकते हैं इस उपाय को करने से बहुत से लोगों को लाब भी हुआ है तो चलिए आप नोट कीजिए कि कैसे करना है यह उपाय क्योंकि इस उपाय को करने के बाद आपकी समस्या दूर हो जाएंगी आप किसी को भी अपने वश में कर लेंगे क्योंकि आप कभी-कभी ऐसा सोचते होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है लेकिन यह बिल्कुल सच है क्योंकि हमारे गुरुजी है वह सिद्ध गुरुजी है जैसे हम आपको बताएंगे उस हिसाब से अगर आप वह कारे करेंगे तो 100% आपकी मनो कामनाय पूरी हो जाएंगी जी मिंत्र को पढ़ने के बाद आपकी समस्याइदूर हो जाती है और यह बहुत ही सरलुपाइँ है जिसको आप कभी-वह और किसी को भी अपने वशुमें कर सकते ने आप सबसे पहिले क्या ें अपने वैड के उपड़ लेट जाये उसके बाद अपनी उंगली को आप उस इन बार मंत्र ध्यान से सुनिएगा ओम नमो कामेश्वरी वश्य ओम नमो कामेश्वरी वश्य करूं करूं यह आपको मंत्र बोलना है मंत्र में एक बार फिर से दोहरा देती हूं ओम नमो कामेश्वरी वश्य ओम नमो कामेश्वरी वश्य करूं करूं इस मंत्र का आपको जाप करना है और इस उंगली को अपनी नाभी पर रखना है जब आप मंत्र का जाप कर रहे हो अपनी नाभी पर उंगली रख लें और उस इंसान का ध्यान अपने मन में लगातार करते रहें जिसको आप पाना चाहते हैं इस मंत्र का जाप आपको सिर्फ साथ बार करना है और उसी इंसान का ध्यान करते रहना है जिसको आप वश में करना चाहते हैं तो जैसे ही आप ये उपाय करेंगे मात्र साथ घंटे के अंदर दावा करती हूं मात साथ घंटे के अंदर वह इंसान आपके बस में होगा ऐसा करते ही वह इंसान आपके वश में तो होगा ही साथ ही आपकी सारी बाते मानने लगेगा अगर आपके पास इस उपाय को करने में कोई समस्य आ रही हो या आप चाहते हो किस उपाई को किस तरीके से किया जाए पूर्ण रूप से जानना चाहते हो विस्तान पूरवक जानना चाहते हो तो जो नमबर आपकी स्क्रीन पर दिखाये जा रहे हैं आप इन नमबर उपर हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं क्योंकि हमारे गुरुजी जब तप करते हैं बहुत सारी सिद्धिया प्राप्त करते हैं और उसके बाद ये वश्यकरन के सरल और सठी कुपाई आप तक पहुंचाते हैं तो आप ज़रूर इन नमबरों पर समपर करें हमारे गुरुजी से प्राप्त करें यह सेटी को पाए और मुझे दे आ गया जया माता दे